एक्साइज एक्ट में दर्जनों वांचित मामले में कोख्याच शराब माफिया बबलू यादोग गिरफतार हो गया है यादोग पूर कांड संख्या 114-2121 नगर थाना कांड संख्या 589-22 एक्साइज एक्ट बैकुनपूर्थाना 234-21, फुलवरियाथाना 252-21, यादोपूर्थाना 174-21, ऐसे कई मामले इस पर दर्ज हैं गोपालगेश का कोख्याज शराब तश्कर बबलू यादो को यादोपूर्थानी की पुलीस ने गिरफतार कर लिया है उस पर दर्जनों शराब कांड के मामले दर्ज हैं, लंबे समय से यह फरार चल रहा था, पुलीस इसकी फिराक में थी लेकिन यादोपूर्थानी की पुलीस के द्वारा इसे गिरफतार कर लिया गया है इसकी जानकारी को पालगेज के स्पी स्वापरभात ने दिया है, बताया जाता है कि इस पर यादोपूर्थाना, कुचायकूट, बैकुनपूर, फुलवरिया, सहित अन्ने कई थानों में शराब के मामले दर्ज थे और ये फरार चल दा था यादोपूर के थाना ध्यक्स के काफी मेहनत के बाद इस कोख्याज शराब तशकर को पकड़ लिया गया है, एसपी स्वापरभात ने बताया है कि इसकी संपती की जाच की जाएगी, वहीं उन्होंने साब तोर पर यह कह दिया है कि ऐसे शराब तशकरों पर वीशे इस नि नाम की राशी दी जाएगी, दरसल ये शराब माफिया लंबे समय से पुलिस के गरफ्त से बाहर चल रहा था, लेकिन यादोपूर की पुलिस ने उससे गरफ्तार करने आइकरासत बेज दिया है, और यह पूर में करीब बारा से ज्यादा केस में भी शराब की केसिज में व इसके संपती की जाएगी कि इसने सराब काले धंदे से कितनी संपती अरजित की है, और नए अपराधी कानून में पुलिस को पावर है कि अगर गलत तरीके से अगर कोई संपती अरजित करता है, तो उसके खिलाब जो है, पुलिस आकर उसकी संपती को जब कर सकती है, और इ कबद्स से पुलिट वि glare को सुना उन्होंने साफ कहा ई कि गर गलत तरीके से संपती और जित मामला आएगा तो इसकी संपति को भी जब्त किया जाएगा खबर यूटूब पर देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर लिजे फेस्बूक पर देख रहे हो तो लाइक शेर और कमेंट ज़रूर करिएगा अध्यालेनिक बिल्डिंग सिस्टम जहां पर मिलता है अगर आपको ये सब लेना हो तो जाना होगा गोपाल गेंच के जंगलिया मोड के पास रेमन शोरूरूम के उपर ये सबी मेटेरियल उची दामो में उपलब्द है लाइक शेर शब्सक्राइब ज़रूर करें धन्यबाद